So welcome all of you on this webinar. My name is Harshit Bansal from Agra UP. तो कैसे हैं आप सब लोग, आप मुझे चैट बॉक्स में बता सकते हैं। एंड, uh, आज इस वेबिनार का टॉपिक है कि how to, what is immunity, how to boost immunity, how to, uh, immunity क्या है और इम्यूनिटी की हम कैसे, क्यों ज़रूरत है इम्यूनिटी की। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ।
चलिए शुरू करते हैं। आप सब लोगों को मेरी स्क्रीन दिख रही है? कोई भी एक, अ, मुझे चैट बॉक्स में बता सकता है? Okay okay okay, so correct. So चलिए शुरू करते हैं। आपने कई बार देखा होगा कि कोई कोई लोग काफ़ी दुबले पतले होते हैं, मगर वो बहुत कम बीमार होते हैं। मगर वही अगर आपने देखा होगा कि कोई कोई काफ़ी सही बॉडी, सही बॉडी होती है, जिनकी हेल्थ काफ़ी अच्छी होती है, अच्छे लगते हैं हेल्थ में, फिट लगते हैं, वो बीमार हो जाते हैं, बहुत जल्दी बीमार रहते हैं। ये सर, ये ज़्यादा इम्यूनिटी से होता है। अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी नहीं है तो ज़्यादातर आप बीमार रहेंगे। अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है तो आप हमेशा अच्छे रहेंगे और फ्रेश रहेंगे, आपकी बॉडी काफ़ी अच्छी रहेगी, बीमार बिल्कुल नहीं रहेगी। तो, आ, अब आप जानते हैं इम्यूनिटी क्या होती है। आपको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी, आप, आ, आप देख सकते हैं इम्यूनिटी क्या होती है, इम्यूनिटी हमको क्यों ज़रूरत होती है। चलिए एक एग्जाम्पल समझते हैं। आप सब अपने पीसी या कंप्यूटर में एंटीवायरस डालकर ही रखते होंगे, क्योंकि वो आपके सिस्टम को एंटीवायरस से बचाता है, वायरस से बचाता है और उसको किल करने का काम करता है। उसी तरह इम्यूनिटी भी एक हमारी बॉडी का, अ, डिफेंस मैकेनिज्म है, जो किसी भी बैक्टीरिया के अगेंस्ट, कोई भी इन्फेक्शन के अगेंस्ट काम करता है और जो हमारी, हमको सारे डिसीज़ से लड़ने में हेल्प करता है। तो बॉडी को, बॉडी का जो डिफेंस सिस्टम होता है उसको बो-, बोलते हैं इम्यूनिटी। हमारी बॉडी पहले से ही अंदर से प्रोटेक्टेड है, मगर जब हम बाहर जाते हैं या खुले एनवायरनमेंट में निकलते हैं तो हमारी बॉडी हज़ारों बैक्टीरियों, बैक्टीरिया से, हज़ारों केमिकल से सराउंडेड होती है, राउंडेड होती है, जिसकी वजह से हमको काफ़ी सारी बीमारियां हो सकती हैं। हम जब भी, जब पानी पीते हैं, खाना खाते हैं, तब भी हमारे आसपास बैक्टीरिया होते हैं और हम उस एनवायरनमेंट में फिर भी सर्वाइव कर पाते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी में एक इम्यूनिटी सिस्टम होता है जिसकी वजह से हम आ, पूरे एनवायरनमेंट में सर-, आ, सर्वाइव कर सकते हैं। तो आप लोग समझ ही सकते होंगे इम्यूनिटी की इम्पोर्टेंस। अगर आपकी बॉडी में इम्यूनिटी नहीं हो तो क्या आप एक दिन भी सर्वाइव कर पा-, पाएंगे? यस, बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट, नहीं कर पाएंगे। तो बिल्कुल, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि आसपास हर जगह बैक्टीरिया से सराउंडेड हैं आप, मगर इम्यूनिटी सिस्टम आपको हमेशा प्रोटेक्ट करता है इन्फेक्शन से, बैक्टीरिया से। एम आई राइट? या सो आप सबको पता ही है कि इस टाइम कोरोना चल रहा है, जिसके कारण लोग शुरुआत में एज ग्रुप की बात बात चलती थी कि ज़ीरो से फोर्टीन ईयर्स के बच्चे थोड़ा संभल कर रहे हैं और उसके बाद forty five to seventy years के पीपल क्यों बच के रहें, क्योंकि ये दोनों की एज ग्रुप है जिसमें पहले एज ग्रुप में इम्यूनिटी सिस्टम बनना चालू होता है और दूसरे वाले में धीरे-धीरे कमजोरी, कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। मगर आज की सिचुएशन थोड़ी अलग है। आज के खाने पीने की वजह से आजकल हर किसी को किसी की इम्यूनिटी सिस्टम कहीं ना कहीं ना कहीं वीक हो गई है, जिसकी वजह से अब हर एज ग्रुप के आ, हर एज ग्रुप के लोगों को बहुत ध्यान से रहना पड़ता है, बहुत से ध्यान से आ, जाना पड़ता है, बहुत ध्यान से केयर करनी पड़ती है। तो चलिए अब बात करते हैं कि किस से बनती है इम्यूनिटी हमारी बॉडी में और इम्यूनिटी का क्या रोल है। इम्यूनिटी ये एक सिस्टम है जो बना हुआ है कुछ सेल से और कुछ प्रोटीन से, जो हमारी बॉडी में डिफेंस का काम करता है। बॉडी में इम्यूनिटी सेल को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला इनेट, जिसमें आते हैं आपके नेचुरल किलर सेल्स और मोनोसाइटिक या फिर माइक्रोफेजिस सेल बोलते हैं जिसको। सेकंड जो आता है वो आता है एडेप्टिव इम्यूनिटी, जिसमें आते हैं आपके टी सेल और बी सेल। नेचुरल किलर एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। ये जैसे ही कोई हमारी बॉडी में बैक्टीरिया अटैक करता है, एंटर होता है, उसको किल करने का काम करता है, वो तुरंत उसको किल कर देता है। ये नॉन स्टॉपेबल स्टॉपिंग प्रोसेस है, ये बिना रुके काम करता है और ये बहुत ज़्यादा फास्ट काम भी करता है। ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता है क्योंकि आ, ये उन्हीं को अटैक करके किल करता है जो आ, मतलब छोटी-छोटी बीमारियां होती हैं, छोटे-छोटे वायरस होते हैं, ये ज़्यादातर उन्हीं को आ, किल करने का काम करता है। तो इसीलिए इसको हम लॉन्ग लास्टिंग नहीं बोल सकते, लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता। ये बहुत कुछ टाइम तक रहता है, उसके बाद ख़त्म हो जाता है। ये सिर्फ सिंपल बीमारियों में लड़ने के काम आता है। उसके बाद आता है माइटोसाइट्स या फिर माइक्रोफेजेस सेल। ये भी सेम ही काम करता है, मगर जो बैक्टीरिया एन के मतलब नेचुरल किलर सेल्स जो नहीं कर पाते, उसमें लड़ने के आ, लड़ नहीं पाते, वो बैक्टीरिया इसके पास आते हैं और ये बॉडी को अलर्ट करता है। इसके एडेप्टिव से डायरेक्ट रिलेशन होता है। चलिए थोड़ा एडेप्टिव के बारे, सेल के बारे में बात करते हैं। एडेप्टिव मतलब कि बॉडी को पता लग चुका है कि कौन से एंटी बैक्टीरिया बननी है, उस बैक्टीरिया से लड़ने के लिए कौन सी बॉडी को आ, एंटी एंटीबॉडी बनानी है और वो बॉडी को अडेप्ट कर चुका है तो उसको बोलते हैं एडेप्टिव इम्यूनिटी। एडेप्टिव सेल उस बैक्टीरिया को डीपली देखकर उसके बारे में जानकर कौन सी डिसीज़ है उसको भेज देता है टी सेल में। एंड उसके बाद टी सेल एक पार्ट है एडेप्टिव सेल का जो सिग्नल करता है बी सेल को, और ये सेल एंटीबॉडी को बनाने लग जाता है जिसकी, जिसको हम बोलते हैं एंटी बैक्टीरिया। एंटीबॉडी ये एक तरह का प्रोटीन है जिसको हम बोल सकते हैं फाइनल स्टेज मैकेनिज्म। एंटीबैक्टीरिया एक स्पेसिफिक रिस्पॉन्स है जो डायरेक्ट डायरेक्ट जो एंटी जो वायरस है, जो इन्फेक्शन है, उसको जाकर पकड़ता है और उसको किल करके फेंक देता है हमारी बॉडी से बाहर। अब चलते हैं डेली हम ऐसा क्या-क्या करते हैं जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी पर इफ़ेक्ट पड़ता है, हमारी इम्यूनिटी कम होती है। पहला आता है लेट नाइट आउल। मतलब अगर आप रात को लेट सोते हैं तो आपकी इम्यूनिटी कहीं ना कहीं वीक होती है, ख़राब होना शुरू हो जाती है इम्यूनिटी सिस्टम आपका। जैसे एग्जांपल लेते हैं कि जैसे जो स्टूडेंट होते हैं, जो जॉब कर रहे होते हैं, वो लोग रात को लेट नाइट जग के अपना काम करते हैं, प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाते हैं, रात तक लेट तक जगते हैं, तो उससे कहीं ना कहीं आपकी नींद पूरी नहीं हो पाती, जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी पर इफ़ेक्ट पड़ता है, आपकी इम्यूनिटी ख़राब होना शुरू हो जाती है, आपकी इम्यूनिटी वीक होना शुरू हो जाती है। तो अगर आप अभी तक लेट सोते हैं और जल्दी जगते हैं तो आज से ही कर आज से ही बंद कर दीजिए। सेकंड आता है एक्सेसिव ऑफ शुगर इंटेक। जैसे कि आपको पता ही है कि शुगर अगर ज़्यादा ले तो हमें शुगर भी हो सकती है। तो अगर आप शुगर ज़्यादा ले रहे हैं तो आपकी इम्यूनिटी पर भी वीक होती है, इम्यूनिटी भी ख़राब होना स्टार्ट हो जाती है, इम्यून सिस्टम का ख़राब होना चालू हो जाता है। तो अगर आप शुगर ज़्यादा इंटेक कर रहे हैं तो वो भी आज से रोक दीजिए। थर्ड आता है एक्सेसिव कंजप्शन ऑफ अल्कोहल। जैसे आप जानते ही होंगे कि अगर कोई भी चीज़ हम लिमिटेड क्वांटिटी ज़्यादा लें तो बॉडी को हमारे नुकसान ही करती है। तो ऐसे ही अगर हम अल्कोहल लेते हैं ज़्यादा, या फिर अल्कोहल तो खैर अगर छोटा कम भी लें तो भी नुकसान ही है, बट अगर हम बहुत ज़्यादा लेते हैं तो वो बॉडी के हमारी इम्यून सिस्टम को ख़राब करता है और हमारी बॉडी को डिप्रेस करता है, जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी ख़राब हो जाती है और हमारे बैक्टीरिया के ग्रोथ को भी बढ़ा देता है ये, एंड हमारे ब्लड सेल्स को भी बंद करना चालू कर देता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा बेकार है अगर आप अल्कोहल एक्सेस क्वांटिटी में ले रहे हैं तो। फोर्थ आता है इम्प्रॉपर ड्रिंकिंग वाटर। हमारा क्या होता है कि हम काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो पूरा दिन बहुत कम पानी पीते हैं, फिर पानी पर नहीं ध्यान देते हैं। बिल्कुल हम बहुत कम मतलब बिज़ी रहते हैं सारा दिन, हम पानी पे ध्यान नहीं देते। तो अगर हम पानी नहीं पी रहे हैं प्रॉपर, मिनिमम आपको डेली जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है तीन लीटर पर डे की। अगर आप तीन लीटर पी रहे हैं तब आपकी क्वांटिटी है ठीक है, मतलब प्रॉपर नहीं है, बट हाँ अगर आपको इतना तो पीना ही चाहिए। तीन लीटर पर डे आपको पीना ही चाहिए। अगर आप इतना पी रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका ठीक है, बट इतना भी नहीं पीना चाहिए आपको।
फोर लीटर पर डे लेना ही चाहिए, क्योंकि वो आपकी इम्यून सिस्टम को भी अच्छा रखता है, आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखता है, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम भी काफ़ी अच्छी तरह वर्क करता है। फिफ्थ आता है लेज़ी डेली लाइफस्टाइल। मतलब अब तो आप देख ही रहे होंगे सारे के आ, कोरोना चल रहा है तो बच्चों की छुट्टी चल रही है। स्टार्टिंग में जब लॉकडाउन हुआ था तब स्टूडेंट पेरेंट्स भी घर रहते थे सबके, आप सब लोग भी घर रहते थे, हम लोग कहीं नहीं जाते थे। तो उसकी वजह से जो लाइफस्टाइल था हमारा स्टूडेंट्स का तो अब भी है, तो वो लाइफस्टाइल हमारा थोड़ा बहुत ज़्यादा ख़राब होना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि हम लोग बेड पे पड़े रहते हैं सारा दिन, स्टूडेंट्स बेड पे पड़े रहते हैं, क्लासेस भी चल रही हैं तो बेड पे ही ले रहे हैं, कोई भी अदर एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं हम, जैसे बाहर जाना, मस्त क्या कहते हैं आउटडोर गेम्स खेलना, तो वो चीज़ हमारी बॉडी को काफ़ी लेज़ी बना देती है, जिसकी वजह से हमारी इम्यून सिस्टम भी वीक होना चालू हो जाता है। अगर हम डेली कोई एनर्जेटिक एक्टिविटी नहीं करते हैं, जैसे हमारा जैसे आउटडोर गेम खेल लिया कोई भी एक, तो उससे हमारी बॉडी इनएक्टिव हो जाती है और धीरे धीरे हमारा इम्यून सिस्टम भी ख़राब होना चालू हो जाता है। तो एटलीस्ट आपको एक दिन में अगर आप अभी कोरोना चल रहा है तो आप एक काम कर सकते हो, आप डेली थोड़ी सी आप वॉक कर सकते हो जाके, या फिर कुछ ऐसी एक्टिविटी कर सकते हो जिससे आपकी बॉडी एनर्जेटिक रहे। तो अगर हम ये चीज़ करेंगे तो हमारी इम्यूनिटी इम्यूनिटी वीक नहीं होगी, वीक होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। सिक्स आता है पुअर सोशल रिलेशन। मतलब काफ़ी लोगों का क्या होता है जिसको टेंशन होती है, फिर रिलेशन अच्छे नहीं होते, तो वहाँ उनका थोड़ा माइंड स्ट्रेस रहता है, डिप्रेस हो जाते हैं या फिर टेंशन रहता है। तो अगर हम टेंशन लेते हैं या फिर स्ट्रेस लेते हैं तो उसकी वजह से हमारा इम्यून सिस्टम भी थोड़ा वीक होना शुरू हो जाता है और बॉडी प्रॉपर वर्क नहीं कर पाती है। तो ये भी है रीज़न अगर आप देखे जाएँ तो। बाकी तो काफ़ी सारे रीज़न्स हैं, अगर मैं बताना चाहूँ तो घंटों लग जाएंगे, बट ये थोड़े से कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न थे जिसकी वजह से हमारी बॉडी इम्यूनिटी वीक हो जाती है बॉडी हमारी। तो आप अगर ये चीज़ ना करें डेली तो आप काफ़ी इम्यूनिटी अपनी बूस्ट कर सकते हैं। ये भी चीज़ आपको हेल्प करेगी इम्यूनिटी बूस्ट करने में आपकी। तो अब बात करते हैं टॉप फोर विटामिन जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में हेल्प करेंगे। पहला आता है विटामिन ए, जिससे आपको ग्रीन वेजिटेबल्स मिलते हैं। आप अगर ग्रीन वेजिटेबल खाएंगे तो आपको विटामिन ए मिलता है, जिसकी आपकी बॉडी को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है एंड वो आपकी बॉडी में बॉडी को इम्यूनिटी बूस्ट भी करता है। एंड सेकंड आता है vitamin B complex. Vitamin B complex मतलब vitamin B one, vitamin B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve. ये अगर हम विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो ये हमारी पूरी बॉडी की एक की होती है सारे फंक्शंस की। मतलब विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हमारी बॉडी में जितनी भी काम हो रहे हैं, जितनी फंक्शन हो रहे हैं, उसको पूरा विटामिन बी ही कंट्रोल करता है। पूरा विटामिन बी की ज़रूरत होती है उसको कंट्रोल करने के लिए, फंक्शन करने के लिए प्रॉपर। तो अब आते हैं विटामिन सी पे। विटामिन सी एक ऐसा एक ऐसा विटामिन है जो इंडिया में इंडिया में या फिर अगर वर्ल्ड वाइड देखें तो सबसे ज़्यादा कंज्यूम होने वाला सप्लीमेंट है विटामिन सी एंड ये हमारी डिक्रीज़ करता है ड्यूरेशन को कोल्ड एंड फ्लू की। मतलब अगर हमारी कोई भी बॉडी में कोल्ड हो रहा है, हमको फ्लू हो रहा है तो उसका ड्यूरेशन भी कम कर देता है हमारा एंड ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला सप्लीमेंट है पूरे वर्ल्ड वाइड में। अब आते हैं विटामिन ई पर। ये एक एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटीज़ का काम करता है। ये हमारी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट बन जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी एक्टिव रहती है एंड ये हमारे बॉडी के फ्री रेडिकल्स से फाइट करता है, लड़ता है उनसे और हमारी हार्ट और बोन्स को हेल्प करता है प्रॉपर वर्क करने में। तो अब आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि हम कैसे अपनी इम्यूनिटी बूस्ट कर सकते हैं, कैसे हम इम्यूनिटी अपनी अच्छा रख सकते हैं। तो अब मैं आऊँगा आपको इम्यूनिटी हैक्स पे, आप कैसी कौन सी चीज़ ले सकते हैं जिससे आपकी इम्यूनिटी आपकी बूस्ट हो सकती है। इम्यूनिटी बूस्टर के लिए आपको मैं टॉप फोर चीज़ बताऊंगा जिससे आप अपनी इम्यूनिटी बूस्ट कर सकते हैं। तो पहला आता है फॉरएवर इम्यू ब्लेंड, जो कि सिर्फ इम्यूनिटी के लिए बना होता है। अगर आपको इम्यूनिटी बढ़ानी है तो अगर आप सिर्फ इम्यूनिटी बढ़ानी है तो आप फॉरएवर इम्यूनिटी ब्लेंड ले सकते हो। मतलब ये हमारी बॉडी में इम्यूनिटी पर ही काम करता है। अब जो सेकंड कैटेगरी आती है वो आती है जूसेस की। अगर आप इम्यून ब्लेंड नहीं लेना चाहते तो आप एक काम कर सकते हैं, आप aloe vera gel, aloe berry nectar या एलो पीचेस, इन तीनों में से कोई भी एक बॉटल ले सकते हैं जिससे आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी रहेगी। आप अगर इसको रेगुलर इंटेक करेंगे तो आपकी इम्यूनिटी काफ़ी अच्छी रहेगी एंड आपको इसके काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं, वो भी आपकी बॉडी को मिलेंगे, जिससे आपको कहते हैं ना कि आ, सोने पर सुहागा, वो वाली चीज़ हो जाएगी आपके साथ। अगर आप एक के साथ एलोवेरा जूसेस लेंगे तो इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें एक्स्ट्रा भी मिलेंगी आपकी बॉडी को। थर्ड आता है Forever bee honey, Forever royal jelly. आप इन दोनों में से भी आप एक चीज़ ले सकते हैं, क्योंकि आ, मैंने इनको अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है, क्योंकि अगर आपको आ, सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए तो आप इन कैटेगरीज में आप कोई भी एक ले सकते हैं। तो अब मैं था फॉरएवर बी हनी पे। बी हनी, आप फॉरएवर बी हनी भी ले सकते हैं, फिर फॉरएवर रॉयल जेली भी ले सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा काम करता है हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने में, इम्यूनिटी बूस्ट करने में, और इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। मैंने आपको सेपरेट वीडियो बना रखी है, मैं आपको शेयर कर दूंगा, आप सब लोग वहाँ से देख सकते हो। तो आप ये भी देख सकते हो, मतलब आपको फॉरएवर बी हनी भी आप ले सकते हो, उसके काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं अलग, एंड रॉयल जेली भी ले सकते हो। उसके बाद आता है हमारा फॉरएवर सी प्लस। ये विटामिन सी देता है और विटामिन सी जैसे मैं आपको भी बताया ही, विटामिन सी हमारी बॉडी के लिए कितना ज़रूरी है और सबसे ज़्यादा कंज्यूम होने वाला सप्लीमेंट भी माना जाता है पूरे वर्ल्ड का।
अब इस वेबिनार को यहीं पे ख़त्म करते हैं and thank you so much आप सबके टाइम के लिए, आप सबने वेबिनार ज्वाइन की एंड मुझे सपोर्ट किया। Thank you so much.